संतोष डर से एक godown Me Jakar छुपा हुआ है ताकि दिलीप उस तक ना पहुंच पाए। उसे डर है कि दिलीप आकर उसे मार देगा, क्योंकि संतोष ने दिलीप के साथ साथ उसके पूरे परिवार वालों को मारना चाहा। संतोष इतना ज्यादा डर चुका है कि उसे बार बार दिलीप का ही ख्याल आ रहा है। दिलीप के बारे में सोचते ही उसके पसीने छूट जा रहे हैं। संतोष गोडाउन में अकेले बैठा हुआ था, तभी उसे कोई दिखाई देता है। उसे लगता है कि दिलीप है, इसलिए वो हथियार लेकर दिलीप को मारने के लिए निकल जाता है। लेकिन जब वो बाहर जाता है तो कोई नहीं होता, जिसके बाद संतोष अंदर वापस चला जाता है। राशि अपने डैड के बारे में इतना ज्यादा सोच रही है कि उसे कहीं ना कहीं अपने डैड के होने का एहसास होता जा रहा है। किचन में गैस जल रहा था, तभी राशि जोर जोर से चिल्लाने लग जाती है। तभी जुगल आता है तो जुगल राशि से आग बुझाने के लिए बोलती है और बोलती है कि जल्दी आग बुझाओ वरना डैड मर जाएंगे। फिर जुगल राशि को बताता है कि आग नहीं जल रही, वो गैस जल रहा है। राशि की ऐसी हालत देखकर पुष्पा ने राशि के लिए काउंसलर को बुलाया है जो राशि को पहले से जैसा कर दे, लेकिन राशि का ध्यान बार बार अपने डैड पर ही आकर अटक जाता है।
है।
राशि भगवान से भी बोलती है कि अगर मेरे डैड को आपने जिंदा रखा हुआ है तो उन्हें मेरे पास भेज दो। सभी लोग नाश्ता कर रहे होते हैं। स्वरा को नाश्ता बहुत पसंद आता है, लेकिन वही नाश्ता राशि छोड़कर चले जाती है। स्वरा पुष्पा से राशि के बारे में सवाल करती है तो पुष्पा स्वरा को अच्छे से समझा देती है। एक तरफ राशि को अपने डैड के होने का एहसास हो रहा है जिसे हर कीमत पर अपने डैड चाहिए, एक तरफ संतोष को दिलीप पटेल के होने का एहसास हो रहा है, लेकिन वो नहीं चाहता कि दिलीप पटेल उसके सामने आए, क्योंकि दिलीप पटेल का संतोष के सामने आना मतलब संतोष का इस दुनिया से जाना है।
और है। है।
संतोष ने जब गुनाह किया तब उसे कोई डर नहीं था, किसी से कोई लेना देना नहीं था, किसी की परवाह तक नहीं की। उसने सबको आग के हवाले कर दिया, लेकिन सभी लोग बच गए।
बस।
संतोष का आदमी प्रकाश और दिलीप ही फंस गए थे अंदर। जब से संतोष को पता चला है कि वो बॉडी दिलीप की नहीं है, तब से वो खुद को बचा रहा है, इधर उधर खुद की जान बचाने के लिए भाग रहा है।
जब। है।
संतोष ने अपना तमाशा दिखा दिया और कर दिया अपना वार। अब बारी है दिलीप पटेल की। अब दिलीप पटेल संतोष को अपना तमाशा दिखाएगा और करेगा वार। अगर दिलीप सच में जिंदा हुआ तो वो दो काम में से एक काम करेगा, या तो संतोष का खेल हमेशा के लिए खत्म कर देगा या उसे पुलिस के हवाले कर देगा।